हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप बच्चे लोग सारे। मेरा नाम है sunil adhikari, बहुत बहुत स्वागत है वापस से आपका लेक्चर नंबर फिफ्थ है नियर अबाउट ये हमारा। आज के वीडियो में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, लेकिन कई टीचर्स इस टॉपिक को ओमिट कर देते हैं, छुड़वा देते हैं, लेकिन हम ये टॉपिक को पढ़ने वाले हैं। बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में आपको समझाने वाला हूँ। छोटा रखेंगे वीडियो ताकि आपको एक एक चीजें इजीली समझ में आ जाए। देखिए, role of profit in the business, इस टॉपिक का मतलब क्या है? इस टॉपिक का मतलब है कि प्रॉफिट जरूरी क्यों है बिजनेस में, कितना इंपॉर्टेंट है बिजनेस के लिए प्रॉफिट, राइट। सिंपल से पांच पॉइंट है, एक एक करके समझाने वाला हूं। सबसे पहला है survival. A businessman earns profit for various reason. सबसे पहला रीजन क्या है? सर्वाइवल। अच्छा, जैसे मैंने आपको बताया था, पहले भी एग्जांपल दिया था, मान के चलो अगर आप नया बिजनेस खोलते हो तो सबसे पहले आपका मोटिव क्या रहेगा? कल से मुझे एक बिजनेस खोलना है, सबसे पहले क्या करता हूं, ये बिजनेस मैं खोल तो रहा हूं, इसके साथ साथ मैं इसके दस और ब्रांचेस खोल लेता हूं। तो ये बेवकूफ़ी होगी ना, क्योंकि देखिए हमेशा की तरह मेरा जो सेइंग है हमेशा, आप जो प्रोडक्ट बना रहे हैं, आप जो प्रोडक्ट बना रहे हैं, सौ लोग और भी सेम वही प्रोडक्ट बना रहे हैं। तो सबसे पहली स्ट्रेटेजी आपकी क्या रहती है, मार्केट में सर्वाइव करना। एक से दो साल अगर आप सर्वाइव कर लेते हैं, उसके बाद आप प्रॉफिट की सोचते हैं, उसके बाद आप एक्सपेंशन और ग्रोथ की सोचते हैं, जो कि हमारा सेकंड पॉइंट है। तो सबसे पहले प्रॉफिट क्या करता है, सर्वाइव करने में मदद करता है। Role of profit in business बता रहे हैं, राइट। तो सबसे पहले सर्वाइव करेगा, और सर्वाइव भी कैसे, देखिए सर्वाइव में प्रॉफिट का क्या रोल है। देखिए यहां पर एक दो साल मैंने क्यों बोला, मान के चलिए अगर आप सिर्फ दस साल तक सर्वाइव कर रहे हैं, सर्वाइव मतलब होता है जितना पैसा आ रहा है उतना ही जा रहा है, जितने में हम प्रोडक्ट बना रहे हैं हम उतने में ही बेच दे रहे हैं। पचास रुपए में हमारा प्रोडक्ट तैयार हुआ, फिफ्टी रुपीज में, और उसी को हमने फिफ्टी रुपीज में बेच दिया। अब ये सिचुएशन एक से दो साल तक तो हम झेल लेंगे, है ना। शुरू शुरू में नया नया है, वर्कर्स भी कम थे, खुद ही बना रहे थे, खुद ही बेच रहे थे, लेकिन ये दस साल तक कंटिन्यू रह सकता है क्या? नहीं, थोड़ा बहुत प्रॉफिट तो रिक्वायर्ड है ना। अगर आप थोड़ा बहुत प्रॉफिट रिक्वायर्ड होगा तो इसी चीज को दो तीन चार पाँच दस साल तक आप कर सकते हैं। तो सर्वाइवल के लिए भी एक टाइम बाद, एक से दो साल तक तो प्रॉफिट जरूरत नहीं है, लेकिन उसके बाद तो प्रॉफिट जरूरत है ना। तो एक टाइम बाद सर्वाइवल के लिए भी आपको एक सर्टेन कैपिटल रिक्वायर्ड है, तभी आप लंबी ड्यूरेशन के लिए मार्केट में टिक पाओगे। सर्वाइवल मतलब टिकना। एक्सपेंशन एंड ग्रोथ नॉर्मल सी चीजें यार, जब तक आप प्रॉफिट नहीं कमा पाओगे, क्योंकि देखिए स्टेजेस बताया था, सर्वाइवल, फिर प्रॉफिट और फिर ग्रोथ। पहले सर्वाइव एक से दो साल, फिर दो साल बाद प्रॉफिट होता है, फिर आप ग्रोथ करते हो, मतलब अपनी अपनी ब्रांचेस खोल लोगे ना। एक्सपेंशन एंड ग्रोथ मतलब कि यार दुकान तो चलने लग गई, अब यही नाम से मैं अपनी फ्रेंचाइजी देता हूं, दस जगह और अपनी दुकान खोलता हूं, किसने रोका है, क्योंकि प्रॉफिट तो हो ही रहा है। वो एक्सपेंड करने के लिए, अपनी ब्रांचेस खोलने के लिए आपके पास रिक्वायर्ड प्रॉफिट तो है ही ना, आपके पास रिक्वायर्ड प्रॉफिट तो है, तो क्या प्रॉब्लम है? कोई प्रॉब्लम नहीं है।
राइट। तो आपका रिक्वायर्ड प्रॉफिट है तो आप एक्सपेंड भी कर पाओगे, ग्रो भी कर पाओगे, तो वहां पर दिक्कत नहीं है। इसलिए प्रॉफिट सर्वाइवल के साथ साथ हमारा एक्सपेंशन एंड ग्रोथ के भी काम में आता है। Symbol of efficiency and index of performance, दो चीजें हैं। मुझे एक सवाल का जवाब दीजिए। कोई भी कंपनी है, टाटा है, रिलायंस है, अमेजॉन है, फ्लिपकार्ट है, पेटीएम है, कोई भी कंपनी है, आप कैसे अंदाजा लगाते हैं कि ये कंपनी सक्सेसफुल है, ये कंपनी बहुत अच्छा कर रही है? बोलिए बोलिए बोलिए। प्रॉफिट से ना, या सिंपल सी भाषा में ये तो टेक्निकल वर्ड हो गया, मनी से। किसके पास कितना मनी है, सिंपल हो रहा है ना, किसके पास कितना मनी है। तो मनी एक कॉमन लोगों के लिए होगा, बिजनेसमैन के लिए वही चीज क्या होगी, प्रॉफिट होगा। तो जितना कंपनी ज्यादा प्रॉफिट कमाएगी उतना ज्यादा ये शो होगा, सिंबल होगा कि वो कंपनी इफेक्टिव है, एफिशिएंट है, और वही एक इंडेक्स मतलब मेजरमेंट का टूल है। प्रॉफिट क्या है, एक मेजरमेंट का टूल है जिसके थ्रू हम कंपनीज को मेजर करते हैं। एक बच्चा पढ़ने में अच्छा है या नहीं, मेजरमेंट टूल क्या है, कंपनी में प्रॉफिट है, उसके लिए क्या है, मार्कशीट। टेंथ में कितने मार्क्स आए, इलेवेंथ में कितने मार्क्स आए, ट्वेल्थ में कितने मार्क्स आए, it's a tool, it's a tool ना। आप 10 मिनट में, 5 मिनट में, 1 सेकंड में, 1 मिनट में किसी बच्चे को जज नहीं कर सकते। तो जज करने के लिए क्या टूल अपनाओ, सिंपल सा, हम टीचर वगैरह क्या अपनाते हैं, अच्छा एट्थ की परसेंटेज बताइए, टेंथ की परसेंटेज बताइए, तो हम वहां से एक आइडिया लगा लेते हैं एक बच्चा कितना अच्छा है। बहुत अच्छा है, 90 प्लस है तो बहुत अच्छा है पढ़ाई में। वैसे ही कंपनी अच्छी है या बुरी है, it's all comes down to the profit part. समझ में आ रहा है, यस और नो, है ना? सिंबल ऑफ एफिशिएंसी और इंडेक्स ऑफ परफॉर्मेंस, राइट। अच्छा, बहुत बच्चे बोल रहे थे सर आप ये जो नोट्स से पढ़ाते हैं क्या हमें वो मिल सकते हैं? बिल्कुल मिल सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में लिंक चेक कर लेना, वहां से आप नोट्स को डाउनलोड कर सकते हैं। नोट्स फ्री नहीं है, पेड है, लेकिन बहुत ही मिनिमम अमाउंट है। इतना मिनिमम अमाउंट है कि आप रोज अपने ऊपर वो रुपए खर्च करते हैं। अगर उतने अमाउंट में वो ये नोट्स, ये नोट्स जो आपको बहुत अच्छे मार्क्स दिला सकते हैं, ये परचेस करते हैं, तो वो डिसीजन आपके ऊपर है, नहीं तो आप पढ़ ही रहे हैं, राइट, कोई दिक्कत है नहीं मुझे। चलिए fourth point, reward for bearing the risk. अच्छा, ये थोड़ा टेक्निकल टर्म में कहा गया है कि अनलेस एंड अनटिल आप रिस्क लोगे तभी आपको प्रॉफिट मिल पाएगा। नो रिस्क नो प्रॉफिट, ठीक है। जितना ज्यादा रिस्क लोगे उतना ज्यादा प्रॉफिट अर्न कर पाओगे। सिंपल हो रहा है, जितना ज्यादा आप रिस्क लोगे उतना ज्यादा आप प्रॉफिट अर्न कर पाओगे। कंफ्यूजन तो नहीं है ना कि बिजनेस में कहा जाता है कि अनलेस एंड अनटिल आप रिस्क नहीं ले रहे हो तो आप प्रॉफिट भी नहीं जनरेट कर पाओगे। तो रिवॉर्ड क्या है? रिवॉर्ड हमारा प्रॉफिट है। क्या लेने का? रिस्क लेने का, ठीक है। ये थोड़ा कचरा हो गया है लेकिन इसको समझ लेना, समझाना भी जरूरी है। थोड़ा सा मिटा दूं क्या?
है ना। थोड़ा सा आपको थोड़ा सा मैं क्लियर कर देता हूँ ये, ताकि और एग्जाम्पल के थ्रू आपको समझाऊँ। तो एग्जाम्पल के बिना मज़े नहीं आता, और एग्जाम्पल भी मैं आपके रेलेवेंट देता हूँ जो आपके दिमाग में जाए, ठीक है। मैं अपने लेवल पर अगर एग्जाम्पल देने लग गया तो आप भाग जाओगे, है ना, कुछ और पढ़ने लग जाओगे या भाग जाओगे। तो अलग अलग चीज़ें हैं जो आपको, है ना, बहुत ज़रूरी है समझानी। चलिए इतना क्लियर हो गया, मैं थोड़ा सा आपको एग्जाम्पल के थ्रू भी समझा पाऊंगा, ठीक है। तो समझ में आ गया ना, रिस्क लोगे तो ही प्रॉफिट होगा, risk equals to profit, simple सा फंडा है बिजनेस का। स्टैग्नेंट रहोगे, कुछ नहीं करोगे तो भैया ऑटो पायलट पे चला जाएगा तुम्हारा बिजनेस, और ऑटो पायलट पे एक साल दो साल चल जाएगा, उसके बाद नहीं चल सकता। Then you have the last point call helps to gain reputation और गुडविल। समझ में आ रहा है? वापस समझाता हूँ। हेल्प्स टू गेन मतलब बिजनेस में प्रॉफिट हेल्प करता है। हेल्प्स यहां पर किसके लिए है? बिजनेस के लिए, बिजनेस के प्रॉफिट के लिए। प्रॉफिट मदद करता है रेपुटेशन और गुडविल फ्रेम करने में। जैसे मैंने बताया ना, जितना ज्यादा एक बच्चे का रिपोर्ट कार्ड में लिखा रहेगा 90%, 95%, उतनी ज़्यादा उसकी रेपुटेशन होगी। दिखने में कैसा भी है, चलने में कैसा भी है, बोलने में कैसा भी है, लेकिन if he has the good academics behind it, उसकी वाहवाही हमेशा होगी, राइट। वैसे ही बिजनेस अगर प्रॉफिट कमा रही है, कैसे भी कमा रही है, राइट, जब तक हमें पता नहीं लग रहा, बिजनेस को ही पता है वो कैसे कमा रही है। अगर हमें पता लग जाए दो नंबर से कमा रही है तो हम हेट करने लग जाते हैं, नफरत करने लग जाते हैं, वो अलग चीज़ है। लेकिन अगर बिजनेस पैसा कमा रही है, रिलायंस पैसा कमा रही है, लाखों करोड़ों में उसकी अगर उसका रेवेन्यू जनरेट हो रहा है, तो वहां पर क्या है, उसकी रेपुटेशन उतनी ही ज़्यादा है, ठीक है। अमीर इंसान की रेपुटेशन, जो भी आप सेलिब्रिटी है ना, सारे करोड़पति हैं, क्यों वो इतना ज़्यादा गुडविल है, रेपुटेशन है? कहीं ना कहीं उनका जो मनी है, पैसा है, कहीं ना कहीं उसकी वजह से भी है ना। काम कर रहे हैं, काम से काम कर रहे हैं तभी प्रॉफिट हो रहा है ना। प्रॉफिट और रेपुटेशन जो है वो डायरेक्ट रिलेशन है, ठीक है। प्रॉफिट का और रेपुटेशन का डायरेक्ट रिलेशन है। जितना ज़्यादा बिजनेस प्रॉफिट कमाएगा उतनी ज़्यादा उसकी रेपुटेशन होगी कि यार ये बढ़िया बिजनेस है, ये रेवेन्यू जनरेट कर रहा है। स्टॉक मार्केट होता है ना, वहां पर हम कौन सी कंपनीज में पैसा लगाते हैं, पैसा लगाते हैं कौन सी कंपनीज में, जो कंपनी अच्छा कर रही है, रेवेन्यू अच्छा जनरेट कर रही है, प्रॉफिट अच्छा अर्न कर रही है, राइट। सिंपल सा फंडा क्या है, हम हमेशा से ही ऐसी कंपनीज में पैसा लगाते हैं जो कि अच्छा रेवेन्यू जनरेट कर रही है। सो कहीं ना कहीं रेपुटेशन और गुडविल जो है वो प्रॉफिट से ही बनती है किसी भी फर्म की।
क्लियर हो रहा है बच्चों? ये पांचों पॉइंट यार इंपॉर्टेंट है, ठीक है। क्वेश्चन आता है तो आप ऐसे आपको समझाने हैं, survival, expansion and growth, symbol of efficiency और index of performance, reward for bearing risk, और आपका हेल्प्स टू गेन रेपुटेशन और गुडविल। क्लियर हो रहा है? नेक्स्ट वीडियो लंबा होने वाला है क्योंकि क्लासिफिकेशन हम पूरा एक ही वीडियो में मैं खत्म करूंगा, ठीक है। आपको 10 वीडियो देखने की जरूरत नहीं है, ये एक बार देख लिया तो क्लासिफिकेशन का और कोई वीडियो देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, till then take care, good bye. पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए। नोट्स डिस्क्रिप्शन में है, चेक करना मत भूलिएगा। This is Sunil signing off, thank you so much.